भारत में कई ऐसी जगा हैं जहां सेक्डों लोग घूमने आते हैं इसी वज़ा से भारत सर्वश्रेश्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है पर हमारे देश भारत में कई ऐसी जगा हैं जो बेहत रहस्यमई हैं और जहां कोई आना नहीं चाता दुनिया में बहुत सी ऐसी जगा हैं जो अजीव और गरीब हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी पांच रहस्यमई जगाओं के बारे में बताएंगे जिनके बारे में आपने शायद ही सुना होगा पहली ऐसी रहस्यमई जगा है शनी शिगनापूर महराश्च्र के शनी शिगनापूर मंदिर के बारे में आपने सुना ही होगा यह काफी प्रसिद्ध मंदिर है इस मंदिर से जुड़ी रहस्यमई बात यह है कि यहां बैंक हो या स्कूल घर हो या फिर कोई अन्यभवन यहां ताला नहीं लगाया जाता जी हां यहां यहां पर दर्वाजे बिना ताले के रात भर दिन भर 24 गंटे खुले रहते हैं इन जगों पर दर्वाजे 12 दिन खुले रहते हैं यह माना जाता है कि अपराद का दर भी यहां पर शुन्य है यानि कि यहां पर अपराद भी नहीं होता दूसरी रहसी में जगा केरल की है केरल में होती है लाल बारिश केरल के इठुकी में एक रहसी में चीज है जिसका जवाब लोग नहीं जान पाते है यहाँ खून की तरह लाल रंग की बारिश होती है जी हाँ आपने सही सुना लाल रंग की बारिश इस वज़ा से लोग इसे खून की बारिश कहते हैं सबसे पहले 2001-25 जुलाई को इस बारिश को यहां दर्स किया गया था ऐसी बारिश की वज़ा से कपड़ों से लेकर इमारत तक लाल रंकी हो जाती है तीसरी रहस्य में ही जगा असम में है यहां जाते ही मर जाते हैं पक्षी जी हां असम में स्थित जितंगा गाउं बेहल ही अजीव और गरीब और रहसी में ही जगा है यहां कई बार देखा गया है कि पक्षी सडकों पर मरे हुए पड़े हुए है हैरान की बात यह है कि मौनसून के वक्त प्रवासी पक्षी यहां आते हैं और पेडों से लटक कर खंबों तक बैठे बैठे अचानक जमीन पर गिर जाते हैं जादा तर ये घटना सितंबर और अक्टूबर में देखने को मिलती है चौथी रहसे में जगा लखनव में है बिना खंबे के खड़ा है इमामडा आपको बता दे लखनव में स्थित बड़ा इमामडा काफी फेमस जगा है आपको बता दे इसके अंदर ऐसा प्रतीत होता है कि यहां पर सद्धान्त काम ही नहीं करता वो इसलिए क्योंकि बड़ा इमामडा बिना पिलर के खड़ा है इसके अंदर एक पचास मीटर का हॉल है और यह तीन मंजिल उचा है जिसमें कोई पिलर नहीं है इसके अंदर भूल-भूलया भी है पांचवी रहसी में जगा आंदर प्रदेश की है आंदर प्रदेश का लोपाक्षी अपने आप में बेहद ही रहसी में जगा है आपको बता दें आंदर प्रदेश में लोपाक्षी और एत्यहासिक स्थल है लोपाक्षी की वास्तुकला बेहद ही अनोखी है इस मंदिल से जुड़ी एक हेरान करने वाली बात यह है कि यहां मौजूद सत्तर खम्बों में से एक «도-blog अब हवा हमें लटक रहा है» यानि बिना सहारे के वो खम्बा हवा में लटक रहा है ऐसे में लोगों ने काफ एक्सपेरिमेंट्स भी किये लोगों ने खंबे के नीचे कपड़ा डाल कर भी देखा